Hello friends very very good evening everyone कैसे हैं आप सब लोग? मैं आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। Welcome back to my channel welcome welcome back to my another blog friends तो आज का जो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करते हुए वीडियो को फुल वॉच कीजिए फुल एंजॉय कीजिए। मौसम है ना, काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया था, बहुत ही ज़्यादा। और इतना ज़्यादा तूफ़ान चला हुआ है ना कि क्या बताऊँ मैं, आप लोग देख सकते हो इस वीडियो में यहाँ पे। कि कितनी ज़्यादा धूल उड़ रही है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है यहाँ पे, इतना ज़्यादा तूफ़ान चला हुआ है। और साथ में ही मौसम भी ख़राब है हल्की हल्की जो है बारिश लग रही है थोड़ी थोड़ी और यहाँ पे मैरिज है। हमारे यहाँ पे घर के बगल में ही, वो भी थोड़ी जैसी क्लिप मैंने आप लोगों को यहाँ पे दिखा दी क्योंकि बारिश लग रही थी तो मैं मतलब बाहर नहीं गई थी शूट करने के लिए। हमारे घर से एक दो घर छोड़ के था और ये देख सकते हो वहाँ पे जो ऊपर है सामने जैसे थोड़ी बर्फ़ पड़ रही थी। और फ्रेंड्स ये तूफ़ान देख सकते हो आप लोग कि मतलब कुछ भी नहीं दिख रहा था यहाँ पे, इतनी ज़्यादा रेत ही रेत उड़ रही थी। और किस किस के यहाँ पे इतना ज़्यादा तूफ़ान चला हुआ है आज मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। हमारे यहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा तूफ़ान चला हुआ था, जैसे मतलब इसमें खड़े भी नहीं हो सकते थे। मतलब जा नहीं सकते थे बाहर इतना डेंजर्स जैसा था। और उड़ने की जो थी फुल मतलब की संभावना है यहाँ पे, अगर कोई मतलब थोड़ी देर रह जाए तो और अपने आप को नहीं संभाल पाए तो ये देख सकते हो आप लोग कि जब थोड़ा सा तूफ़ान हट रहा है तो इस टाइप से है, बट जब तूफ़ान आ रहा है तो आप लोग देख सकते हो कि कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है यहाँ पे। तो आज तो काफ़ी ज़्यादा ही मतलब कुछ डरावना जैसा जैसा ही तूफ़ान था। तो आप लोगों के यहाँ पे कैसा क्लाइमेट है मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। और किस किस के यहाँ पे बारिश हो रही है? बारिश बिल्कुल भी मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे तो क्या है ना कि बारिश का मौसम बन रहा है, बट बारिश इतनी ज़्यादा नहीं हो रही है। बस हल्की जैसी बूंदाबांदी हो रही है बस आ, मतलब पाँच पाँच दस दस मिनट के लिए और इससे ज़्यादा बारिश नहीं हो रही है। बस हमेशा ही आ, ऐसा ही है मौसम तो बिना बारिश के तो बहुत मुश्किल हो गई है। और आज मैं यहाँ पे बना रही थी साग, सो क्योंकि साग ये थोड़ा सा डिफरेंट है तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी मैं ये शेयर कर दूँ। और मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि किस किस ने ये वाला साग खाया है। मुझे तो इस साग का नाम भी पता नहीं है। बट ये क्या है ना कि जंगली साग है। आ, तो यहाँ से हमारे जो पड़ोसी हैं उन्होंने दिया, वो गए थे जंगल में साग ले आने।
तो उन्होंने दिया है मुझे। मैंने भी फ़र्स्ट टाइम देखा और मैंने भी सोचा कि चलो कोई बात नहीं, बना लेते हैं और कैसा एक्सपीरियंस रहता है इसका खाने का और बनाने का। तो ये देखिए कुछ इस टाइप से इसके अंदर जो एक सीड्स लगे होते हैं, एक वो कली जैसी होती है। तो ये फ्रेंड्स इसका जो, इसकी जो खुशबू आ रही है ना इससे, वो है जैसे लहसुन की होती है ना, हल्की सी भीनी जैसी खुशबू आ रही है, ज़्यादा नहीं आ रही लहसुन की तरह, बट हल्की हल्की लहसुन की तरह ही लग रहा है ये। और जब बनाया था तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगा था, बहुत ही ज़्यादा। और बनाने के लिए भी ज़्यादा ताम झाम नहीं करनी पड़ी फ्रेंड्स मुझे, बिल्कुल एक सिंपल तरीके से इसको बनाया मैंने। बस इसमें जीरा हींग लगाया और अनियन और थोड़ी सी मिर्ची अकॉर्डिंग टू टेस्ट, और इसमें थोड़ा सा साल्ट डाल दिया था, इस टाइप से था और बहुत ज़्यादा टेस्टी था साग तो खाने में। और ये थोड़ी सी मैरिज की क्लिप है, यहाँ के जो रीति रिवाज हैं फ्रेंड्स। ये देखिए मंदिर को गए थे दूल्हा दुल्हन, तो सामने से आ रहे थे और किस टाइप के यहाँ पे बैंड बाजे होते हैं, तो ये यूनिफॉर्म जो है बैंड बाजे वालों की है, बजा भी रहे हैं और नाच भी रहे हैं। तो इस टाइप से था और हल्की हल्की बारिश लगी थी, देख रहे हो आप लोग, छोटी छोटी बूंदाबांदी जैसी हो रही थी। और ये थोड़ी सी क्लिप जो है नेक्स्ट डे की है। ये देखिए यहाँ पे जो था मौसम आ, मतलब स्नोफॉल हो गई थी ऊपर ऊपर, बट जो नीचे था ना तो बारिश नहीं हुई थी नीचे, बस हल्की जैसी बूंदाबांदी हुई थी हमारे यहाँ पे। और ऊपर तो काफ़ी ज़्यादा स्नोफॉल हो गया है, देख सकते हो आप लोग। तो आप लोगों में से किस किस के यहाँ पे बारिश हुई है मुझे बताना ज़रूर फ्रेंड्स। ये देखिए ताज़ा हिमपात हुआ है यहाँ पे। और ये है यहाँ पे थोड़ा सा आउटसाइड का जो व्यू है, जो आपको हमेशा ही अच्छा लगता है फ्रेंड्स। और जो ये साग था ना फ्रेंड्स, इसके बारे में मुझे ज़रूर बताइएगा कि किस किस ने खाया हुआ है और क्या बोलते हैं आपके यहाँ पे। मुझे तो बहुत टेस्टी लगा था, बहुत अच्छा बना था। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay bye bye, take care. और मैं आशा करती हूँ फ्रेंड्स कि आप लोगों को हमेशा की तरह आज का ये वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरी नेक्स्ट वीडियोस के लिए अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thanks for watching.